देखने का जो अपना नजरिया है वो काफी हद तक बदल चुका होगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। तो आइए सबसे पहले मैं हमारे mcl के सभी फाउंडर्स का काफी धन्यवाद अदा करता हूँ। स्पेशली हमारे founder doctor Shyam Gholap sir, अ, उनके साथ हमेशा उन्हें साथ देने वाले डॉक्टर लवेश जाधव सर, इनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। उसी के साथ मिस प्राची ढोले मैडम, जो हमें हमेशा इंस्पायर करके हमारा मनोबल बढ़ाती रहती है और जिनके आशीर्वाद से हम आज ये काम कर पा रहे हैं, वो, अ, श्रीमती मीरा घोलप मैडम जी, इनको भी मैं आभार व्यक्त करता हूँ। उसी के साथ हमारे सीनियर प्राइम बीडीए, अ, भुसावल तहसील के मिस्टर रंजीत दातिल, दातिर सर, इनका भी मैं आभार व्यक्त करता हूँ। और हमारे एमपीओ भुसावल त-, अ, तहसील के मिस्टर दीपक चौधरी सर, जिनके वजह से आज, अ, मैं ये प्रेजेंटेशन कर पा रहा हूँ, उनका भी मैं धन्यवाद अदा करता हूँ। और आज के हमारे टॉपिक की ओर चलते हैं। तो सर्वप्रथम तो हम ये जानना चाहेंगे कि ये water conservation एक्चुअल है क्या। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि water conservation का लिटरल मीनिंग है जल संवर्धन या जल सुरक्षा। तो पानी जैसी एक कॉमन सी चीज, इसकी सुरक्षा की जरूरत क्या पड़ी है और, अ, क्या है ये सुरक्षा, मतलब क्या है। तो एक सिंपल लैंग्वेज में इसका एक डेफिनेशन है कि अननेसेसरी वाटर यूजेस को कम करना है, मतलब किसी भी तरह से उसकी जो बर्बादी है उसको रोकना है और जो भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसको ज्यादा इफेक्टिवली, ज्यादा प्रैक्टिकली उसको यूज करना है। बस इसी को कहते हैं water conservation. एक बहुत ही सिंपल भाषा में हम लोग इसे समझते हैं और, अ, आगे चलते हैं कि इसकी जरूरत क्यों है। अभी water conservation जल, जल सब जगह है, हम लोग सभी जानते हैं, मगर इसकी जरूरत क्यों है। तो लगभग हम जानते हैं कि पृथ्वी पर जो पानी है वो लगभग इकहत्तर परसेंट, अ, पानी है, फिर भी हमें, अ, उसकी रिक्वायरमेंट क्यों है, वो कम क्यों लग रहा है हमें। तो इसका मेन रीजन है कि उसमें से बस दो परसेंट पानी है जो कि नदियों में, अ, अवेलेबल है, जो कि under, under water, अ, अंडरग्राउंड वाटर, अ, अवेलेबल है, अलग-अलग तरह से तालाबों में है। ये सब पानी है जिसको हम यूज कर सकते हैं। ऐसा पानी बस दो परसेंट, अ, पानी है, उसमें से भी कई सारा प्रा-, पानी जो है वो बर्फ के रूप में एक स्टोर किया हुआ है जिसको हम यूज भी नहीं कर पाते। तो ये इतने सारे पानी में से बस थोड़ा सा ही पानी है जो हम यूज कर सकते हैं। ये पानी भी मनुष्य के जीवन के लिए, हमारे इस्तेमाल के लिए सफिशिएंट है। फिर भी वाटर की स्कैरसिटी, मतलब वाटर की कमी बहुत जगह पे हम लोग, अ, हमेशा न्यूज में वगैरह सुनते हैं। तो इसका रीजन क्या है, ये कमी क्यों आ रही है, इसके बारे में थोड़ा सोचते हैं। तो सबसे पहला बात, जो पानी अवेलेबल है, वो पोल्यूटेड है, बहुत सारा पानी पोल्यूटेड है। और रीजन क्या इंडस्ट्रियल ग्रोथ की वजह से पानी पोल्यूटेड हो जाता है तो हम यूज़ नहीं कर पाते। उसके बाद विड्रॉइंग मोर ग्राउंड वाटर मतलब अंडर वाटर जो पानी अवेलेबल है, उसका ज़्यादा से ज़्यादा दोहन आज तक किया गया है। मतलब कुछ सालों पहले जो पानी हमें बस पंद्रह से पचास फीट के अंदर मिल जाता था, वो पानी के लिए आज जो बोरिंग करनी पड़ रही है, वो 500 से 600 600 फीट तक बोरिंग हम लोग करते हैं। तो वहाँ से हम पानी लिफ्ट कर रहे हैं। इसका मतलब हम डाउन ज़्यादा से ज़्यादा नीचे, ज़मीन के नीचे जा रहे हैं, वो भी कम होते जा रहा है। और पॉपुलेशन ग्रोथ की वजह से वाटर की डिमांड बढ़ रही है, ये कॉमन सी बात है। और जो पानी अवेलेबल है, उसका भी मिसमैनेजमेंट हो रहा है। मतलब एक तो गवर्नमेंट एजेंसीज या फिर जो भी सोसाइटीज होती है, उनकी तरफ़ से ये मिसमैनेजमेंट होते रहता है, क्योंकि उसके बारे में कोई भी जागरूक नहीं होता है। उसके बाद रिवर्स बिकमिंग ड्राई मतलब जो भी नदियाँ है, उनका पानी भी कम होते हुए जा रहा है। तो ये तो एक रीजन हो गया तो इसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है? तो आ, सिंपल सी बात है कि पानी की कमी की वजह से जो पीने के लिए पानी की अवेलेबिलिटी है वो काफ़ी कम हो रही है। और इसके वजह से क्या होता है कि पानी ज़्यादा अवेलेबल है नहीं और जो हैबिटेट है मतलब जो घर है पानी अगर पूरे धरती पर अगर इकहत्तर परसेंट पानी है तो वो कई सारी जैव विविधताओं का एक घर भी है और पानी कम होने की वजह से वो घर भी टूटता हुआ जा रहा है। अगर हम एक रिपोर्ट है उसके तहत ये माना गया है कि जो पृथ्वी है उसके जो लैंड एरिया है उसके ऊपर बस 20 परसेंट ही बायोडाइवर्सिटी यानी जैव विविधता है। तो इसका मतलब क्या है, जो 80 परसेंट जैव विविधता है वो तो पानी में है और अगर पानी नहीं रहेगा तो ये जैव विविधता कहाँ से रहेगी? तो इसके लिए जैसे जैसे पानी कम हो रहा है वैसे ये बायोडाइवर्सिटी भी कम होते जा रही है। उसके बाद पानी नहीं रहेगा तो खेती अच्छे से नहीं हो पाती है और उसके वजह से अनाज नहीं आएगा और उससे होगा भूखमरी जैसी समस्याओं का निर्माण होते जाएगा। उसके बाद है माइग्रेशन मतलब विस्थापित होने का जो प्रमाण है वो भी बढ़ते हुए जा रहा है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि बहुत सारी जो सभ्यताएँ आज तक विकसित हुई है, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता हो या मेसोपोटामिया सभ्यता हो, इजिप्ट की सभ्यता हो, कोई भी सभ्यता हो, ये सभी सभ्यताएँ कहाँ पे विकसित हुई? तो जहाँ पे नदियाँ है, जहाँ पे पानी की एक एम्पल अवेलेबिलिटी है, वहीं पे ये सभ्यताएँ हुई। और जैसे जैसे पानी कम हो गया, ये सभ्यताओं का विस्थापन होना भी शुरू हो गया। तो पानी इसके लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद में अगर पानी नहीं रहा तो फिर गरीबी का प्रमाण भी बढ़ते हुए जाता है। उसके साथ ही वेस्टेज ऑफ़ टाइम, यूनिसेफ का एक रिपोर्ट है, उसके तहत यह कहा गया है कि लगभग 200 मिलियन आवर्स 200 million hours of womens and girls मतलब महिलाओं के और बच्चियों के 200 मिलियन आवर्स बस वेस्ट होते हैं पानी कलेक्ट करने के लिए। मतलब it is shaming on us that हम लोग इसके लिए कुछ भी नहीं अभी तक कर रहे हैं कि 200 मिलियन आवर्स अगर वर्किंग में आते हैं तो उसका कितना वैल्यूएशन होगा। और इनका जो समय है वो सही में जैसे हमारे यहाँ कहावत है, किसी भी चीज़ की अगर बर्बादी दिखाना है तो हम लोग कहते हैं कि पानी में गया तो इनका समय पानी में गया, दोनों तरह से। एक तो उसके लिए घूमना पड़ रहा है पानी के लिए और जो समय है वो वेस्ट भी हो रहा है। उसके बाद उनका एग्रीकल्चरल इनकम जो है, हम सब लोगों का एग्रीकल्चरल इनकम अगर पानी नहीं रहा तो वो भी कम होते हुए जाता है। और अल्टीमेट समस्या आती है कि वॉर अभी आप लोग सोचेंगे कि पानी की वजह से भी कहीं युद्ध हो सकता है क्या? तो जी हाँ। इसका उदाहरण मैं अभी वर्ल्ड लेवल का ना देते हुए हमारे देश का ही देता हूँ कि हमारी पाकिस्तान के साथ एक इंडस वाटर ट्रीटी करके एक ट्रीटी है। उसके तहत हम जो इंडस रिवर है उसका पानी अगर कम ज़्यादा यूज़ करते हैं तो भारत और पाकिस्तान के जो संबंध है उसके ऊपर असर होता है। उसी के साथ ब्रह्मपुत्रा वाटर ट्रीटी चाइना और अपना जो बांग्लादेश है उसके साथ भी है। और इनका पानी अगर डैम कंस्ट्रक्ट होता है या फिर पानी का कम ज़्यादा इस्तेमाल होता है तो ये देशों के बीच में जो भी समस्याएँ है वो बढ़ जाती है और इंटरनेशनल लेवल पे प्रेशर बढ़ जाता है। तो इससे वॉर भी हो सकता है, ये भी एक इम्पैक्ट है वाटर का तो हम लोग इसकी सिवियरिटी समझ सकते हैं। उसके बाद ये एक रिपोर्ट है जिसमें वाटर स्ट्रेस लेवल का बताया है। एक सिंपल भाषा में अगर बताऊँ तो 2040 तक जहाँ पे वाटर मतलब पानी का बहुत ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ेगा, ऐसे कंट्री में भारत का भी नाम आ रहा है। एक रेड इसमें इसको दिखाया गया है। तो हमारे देश की भी ये समस्या है, बस किसी अफ्रीकन कंट्री की या फिर आ, बाकी देशों की नहीं, तो हमारी भी ये समस्या है। अभी ये तो हमने प्रॉब्लम एक आइडेंटिफाई कर लिया, मगर इसका सोल्यूशन क्या है? तो समस्या है तो उसका समाधान भी होगा। तो इसके साथ हम अभी ये समस्याओं के ऊपर चलते हैं। तो सबसे पहले हमें तो water conservation के लिए अपना बिहेवियर, जो हमारा बर्ताव है, एक पानी की तरफ़ देखने का जो नज़रिया है वो बदलना है। उसके लिए क्या है तो हमारा एटीट्यूड क्या है पानी की तरफ़, उसको बदलना है। हमारी इमोशन क्या है कि अगर हम लोग ये समझते हैं कि पानी आ, कुछ नहीं है, हमेशा हमें मिलता है, उसको फेंक भी दिया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये इमोशन हम लोग अगर डेवलप करते रहेंगे तो आगे चल के पानी को कंजर्व नहीं कर पाएँगे। उसके बाद कल्चर, हमारा कल्चर जैसे हम लोग अगर कल्चर के बारे में बात करें तो भारतीय संस्कृति में ऐसा कहा गया है कि पूरे धरती का जो निर्माण है वो पंचमहाभूतों से किया गया है और उसमें से एक है आप, जिसे आप कहते हैं, उसका मतलब है पानी। तो इतना महत्व पानी को दिया गया है। उसी के साथ सभी जलाशय या फिर नदियों को हम लोग देवताओं का दर्जा देते हैं। तो फिर ये भी महत्वपूर्ण है कि हमारा कल्चर को हमें अगर संजो के रखना है तो उन देवताओं को भी दूषित नहीं करना है, उनका जो महात्म्य है वो भी हमें बरकरार रखना है। और कल्चर के बारे में और बताएंगे तो फिर जो देवों के राजा है उनका डिपार्टमेंट कौन सा है, अगर इसके बारे में सोचेंगे तो उनका डिपार्टमेंट भी वर्षा का डिपार्टमेंट है, यानी कि पानी का। और हम लोग जानते हैं जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट रहता है, मतलब हेड रहता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का या फिर किसी देश का अगर हेड रहता है तो वो हमेशा अपने पास काफी महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट रखता है। तो इससे पानी का क्या महत्व है वो हम समझ सकते हैं। उसके बाद हमारी आदतें हमें बदलनी है। अगर वाटर को कंजर्व करना है तो हमारी आदतों में बदलाव लाना बहुत जरूरी है। उसके बाद अवेयरनेस, सिर्फ हमें दूसरों को भी इसके बारे में अवेयर करना है कि पानी का जो कम होते जा रहा है या pollution है ये एक समस्या है, इसके बारे में ही लोगों को जानकारी नहीं है, तो इसके लिए भी अवेयरनेस करना बहुत जरूरी है। उसके बाद में इन्वॉल्वमेंट, ये एक दूसरे का काम नहीं है, इसमें सब जब इन्वॉल्व होंगे तभी ये काम हो पाएगा। और रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी एक की नहीं है, हम सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये हम सब लोग जब समझेंगे तभी हम लोग water conservation कर पाएंगे। तो आइए ये कैसे करना है, तो इसका एक सिंपल मैंने तीन भागों में विभाजित किया है। जिम्मेदारी जो है हमारी वो सबसे पहले जैसे कि आदत होती है सब लोग गवर्नमेंट के ऊपर ये करना, तो पहली जो जिम्मेदारी जो है वो गवर्नमेंट की है, नो डाउट, इसके ऊपर हम लोग कोई आ, मतलब डाउट नहीं लेते। मगर दूसरी जिम्मेदारी तो किसी संगठन की है, किसी ग्रुप की है। और तीसरी जिम्मेदारी जो हमारी है, जिससे भी हम मुकर नहीं सकते, वो हमारी जिम्मेदारी है। तो आइए इसी तीनों पॉइंट्स पे हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी क्या है? गवर्नमेंट जो भी काम करती है वो काफी लार्ज स्केल पे होता है। तो इसी तरह से लिंकिंग ऑफ रिवर, जैसे हम लोग जानते हैं कि भारत में दो प्रकार की नदियां हैं, एक को पेरिनियल और एक सीजनल। जो पेरिनियल रिवर्स रहती है वो आ, साल भर बहने वाली नदियां कहते हैं उनको। आ, ये मोस्टली हिमालयन रिवर्स है जिनका उगम स्थान हिमालय या फिर किसी पहाड़ों में रहता है। और दूसरी रहती है सीजनल। तो भारत में जैसा कि इसका पूरा लैंड कवर है वो काफी बड़ा है, तो कई सारी नदियां रहती है जहाँ पे बाढ़ जैसी समस्याएं आती है। जैसे हम सौरव ऑफ बिहार कहते हैं कोसी को, वहां पे हर साल लगभग बाढ़ आते रहती है। और कुछ ऐसी नदियां रहती है जो बस बारिश होती है तब तीन चार महीनों के लिए बहती है और उसके बाद में ड्राई हो जाती है। तो गवर्नमेंट इसके ऊपर काम कर रही है, जिसे नदी जोड़ प्रकल्प भी कहते हैं और उसको कहते हैं लिंकिंग ऑफ रिवर्स, मतलब ये नदियों का पानी एक दूसरे से जोड़ना।
उसके बाद क्रिएशन ऑफ़ रिजर्वायर मतलब डैम्स वगैरह का जो रिजर्वायर होते हैं, उसका निर्माण करना, ये भी काफ़ी बड़ा काम रहता है और इस पे भी गवर्नमेंट काम कर रही है। उसके साथ जो रिजर्वायर बनाए गए हैं, यानी कि डैम्स वगैरह बनाए गए हैं, उसमें कीचड़ वगैरह जमा हो जाता है तो ये साफ़ करने का भी बहुत बड़ा काम रहता है, वो भी गवर्नमेंट कर रही है। उसके साथ जो पानी अवेलेबल है, उसका इफेक्टिवली मैनेज करना, ये काम भी एक गवर्नमेंट का रहता है, जो कि वो कर रहे हैं। उसके साथ जो इंडस्ट्रीज़ होती है, उनका कम से कम वाटर pollution करना चाहिए, इसके लिए स्ट्रिक्ट लॉज बनाना, ये भी गवर्नमेंट का एक काम है, वो भी गवर्नमेंट कर रही है। उसी के साथ जो किसान होते हैं, उनको वाटर हार्वेस्टिंग और एडवांस इरिगेशन टेक्निक्स डेवलप करने के लिए या फिर इम्प्लीमेंट करने के लिए इंसेंटिवाइज करना या फिर सब्सिडी देना, ये ऐसे भी काम government time to time expect हम लोग गवर्नमेंट से करते हैं और गवर्नमेंट काफ़ी हद तक करते रहती है। उसी के साथ वाटर रेजिस्टेंस वैरायटी जो होती है क्रॉप्स की और ट्रीज की, उसको भी डेवलप करने के लिए जो भी रिसर्च है, उसको प्रमोट करने के लिए भी गवर्नमेंट काम करते रहती है। इसके बाद जो गवर्नमेंट का अभी इनिशिएटिव चल रहा है, वो इसमें एक दिखाया गया है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, सही फ़सल कैंपेन, अमृत सरोवर मिशन, जल जीवन मिशन, ये अलग अलग योजनाएँ हैं जिसके तहत गवर्नमेंट जो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। उसके बाद हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, सबसे बड़ी बात, हम क्या कर सकते हैं इसमें? बस प्रॉब्लम आइडेंटिफाई हो गया तो फिर अभी करना भी तो हमें है, तो क्या करना है? बहुत छोटा छोटा बदलाव, जैसे हमने बोला कि हैबिट्स में बदलाव करना है, ब्रश कर रहे हैं, शेविंग कर रहे हैं या फिर सोप अप्लाई कर रहे हैं, तो उस वक्त अगर बस हम टैप बंद कर दें, बस दो मिनट का अगर टैप भी बंद कर दिया तो भी बहुत सारा पानी उससे बच सकता है। या फिर हम बाथ टब का यूज़ करने के बजाय शॉवर का, और शॉवर का यूज़ करने के बजाय अगर मग और बकेट का अगर यूज़ करें तो भी बहुत सारा पानी हम लोग बचा सकते हैं। पानी का इस्तेमाल जो है वो करना तो ज़रूरी है, मगर किस तरह से उसे बचाया जा सकता है, ये हैबिट्स बस डेवलप करना है। उसी के साथ कई बार हम लोग देखते हैं कि कई सारी पाइपलाइन फूट गई है या फिर लीकेज है, उसका अवॉइड करना, अननेसेसरी फ्लश का इस्तेमाल करना, या फिर फ्लश में ऐसी सेटिंग भी कर सकते हैं जिससे कि पानी का इस्तेमाल थोड़ा कम हो, जितना ज़रूरी है उतना ही पानी बाहर आ सकता है। और फिर हमारे बहुत सारे अप्लायंसेस भी होते हैं हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे वॉशिंग मशीन है, डिश वॉशर है, इस तरह का जो अप्लायंसेस हम लोग यूज़ करते हैं उसमें भी पानी का सेटिंग रहता है, मगर हम लोग उसके ऊपर कभी ध्यान नहीं देते। बस मशीन को ऑटो मोड में लगा दिया तो मशीन अपने आप पानी लेगी और काम करते रहेगी। उसका भी अगर सेटिंग थोड़ा सा चेंज करें तो भी हम लोग बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। इसके बाद ये एक एग्जाम्पल दिया है, हम लोग जो पानी यूज़ करते हैं दिन में एक आदमी लगभग एक सौ पैंसठ लीटर पानी का इस्तेमाल करता है। एक फैमिली लगभग 450 लीटर पानी हर दिन यूज़ करते हैं और एक साल में सत्तर हज़ार लीटर तक पानी यूज़ करते हैं।
अगर हम लोग, और इसमें से पानी जो बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है ड्रिंकिंग के लिए कितना यूज़ करते हैं तो बस चार परसेंट पानी है जो ड्रिंकिंग के लिए यूज़ होता है, और बाकी थर्टी परसेंट पानी तो हम बस टॉयलेट में फ्लश करने में बर्बाद कर देते हैं, और थर्टी परसेंट थर्टीन परसेंट जो पानी है वो वॉशिंग के लिए यूज़ होता है। तो ये देखिए एक छोटा सा आ, हम लोग अगर खुद देखेंगे तो हम लोग कितना पानी सही में यूज़ करते हैं जिस पानी की हमें ज़रूरत है। उसके बाद में ज़िम्मेदारी एक ग्रुप की क्या हो सकती है, ये सबसे महत्वपूर्ण स्लाइड है और इसके आगे हम लोग mcl से भी काफ़ी एक्सपेक्ट करते हैं क्योंकि mcl जानता है ग्रुप का महत्व क्या है। mcl का आज पूरे भारत में एक अच्छा खासा नेटवर्क है, तो हम लोग इससे, इसके साथ क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात अफॉरेस्टेशन, इसका मतलब जो भी जंगलों का कवर है या पेड़ पौधों का जो लैंड कवर है वो बढ़ाना चाहिए। तो ये बढ़ाना चाहिए मतलब क्या, पानी के ऊपर पेड़ डिपेंड है और पेड़ के ऊपर पानी डिपेंड है, दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है। तो ये कैसे कर सकते हैं, जहाँ पे पानी है वहाँ पे तो अगर पेड़ लगा दे तो फिर वो आना तो आ, काफी इजी बात लगती है, मगर कुछ जगह ऐसी रहती है जहाँ पे पेड़ आ, को प्लांटेशन करना और उसका संवर्धन करना ये काफी दिक्कत वाली बात होती है पानी की किल्लत की वजह से। तो ऐसी जगह पे पानी देने की जो मेथड है वो हम लोग अगर थोड़ा थोड़ा बदलाव कर दे तो उससे भी बहुत बदलाव हो सकता है। ये पिक्चर में हम लोग देख रहे हैं कि पानी अगर सरफेस लेवल पे देने के बजाय अगर उनके रूट्स तक पहुँचे, इस तरह से अगर दिया जाए तो हम लोग कम पानी में भी अच्छा प्लांटेशन कर सकते हैं और ट्री कवर को बढ़ा सकते हैं। उसके साथ साथ protection of water from pollution, एक तो बात हो गई गवर्नमेंट की कि इंडस्ट्रियल लॉस करने हैं, उनको एक सर्विलेंस रखना है, ये सब गवर्नमेंट का काम है। मगर हमारा काम क्या है, तो हम जो भी काम करते हैं या फिर जो भी हम त्योहार मनाते हैं, उस त्योहारों में नदियों को जो देवताओं का स्थान दिया है उसको बरकरार रखना है, तो उनको गंदा नहीं होने देना है। एक उपक्रम होता है निर्माल्य संकलन। निर्माल्य यानी कि जो पूजा पाठ करने के बाद जो भी बचा रहता है, जिसे हम प्लास्टिक पॉलीथीन में भर के फेंकने की कोशिश करते हैं, ये सबसे गलत बात है। बस इसको अगर सेग्रीगेट किया जाए तो उससे काफी अच्छा खाद हमारे जमीनों के लिए, हमारे आ, सभी जो प्लांट्स होते हैं उनके लिए अच्छा खाद भी बन सकता है और जो पानी है उसको भी गंदा होने से हम लोग बचा सकते हैं। तो ये काम भी एक ग्रुप एक्टिविटी है। उसके बाद में cleaning of our natural water reservoirs, मतलब जो भी आ, हमारे समझो खेतों के पास से अगर छोटा सा आ, एक झरना बह रहा है या फिर कई जगह पे हम लोग देखते हैं कि पानी ऐसे ही बह के बारिश होती है तो पानी गटर में बह के चला जाता है। तो ऐसी जगह पे क्या करना है कि वहाँ पे उसको अगर हम डीपनिंग करते हैं, एक खड्डा करते हैं, या फिर उसका जो प्रवाह है, उसी में अगर उसका डीपनिंग करते हैं, पानी को बस थोड़ी देर के लिए भी अगर वहाँ पे रोकते हैं तो पानी अपने आप पर परकोलेट होता है और वो ज़मीन के अंदर जाता है। इसका बहुत अच्छा एग्ज़ाम्पल महाराष्ट्र में बहुत सारी जगह पे देखने को मिलता है, जिसमें उस स्कीम का नाम है पानी अड़वा, पानी जिरवा जिरवा। इसके तहत क्या होता है कि खेतों में जहाँ पे भी पॉसिबल है, वहाँ पे ऐसे बड़े बड़े खड्डों का निर्माण किया जाता है, जहाँ की नेचुरली पानी आता है और वो जमा होता है और उससे पानी परकोलेट हो जाता है। अगर ये एक्टिविटी जिस किसी भी गाँव ने की है, वो गाँव में ये जहाँ पे एक्टिविटी हुई उसके आसपास में जो भी बोरिंग्स, जो भी कूपनलिकाएँ होती है, उसमें वाटर लेवल काफ़ी हद तक बढ़ा है। It is just unimaginable level वो अचानक से बढ़ जाता है। तो ये काम भी हम लोग कर सकते हैं। उसी के साथ पीछे uh, हमारे जो डॉक्टर श्याम गोलब सर है, उन्होंने uh, जो डंपिंग है उसके ऊपर जो वेस्ट मटेरियल है उसके ऊपर भी एक पूरा वेबिनार हमें एक गाइडेंस किया था। और उससे कैसे हम लोग एनर्जी को निर्माण कर सकते हैं, उससे कैसे अर्निंग भी हो सकता है और क्लीनिंग भी हो सकता है, ये उन्होंने बताया था। तो उसका एक बस फैक्ट देख लेते हैं कि लगभग हर साल 11 billion tons of raw material जो सेवेज रहता है, ह्यूमन एक्सक्रेटा जो रहता है, वो हम लोग समुद्र में डंप कर देते हैं। तो इससे कितना बड़ा वाटर pollution होता है, जस्ट इमेजिन हम लोग कर सकते हैं। उसके बाद में रेन वाटर हार्वेस्टिंग, आज जो rain water harvesting today is water secure for tomorrow. हम लोग, कई लोग तो ये जानते तक नहीं है कि हम लोग जो आज ज़मीन से पानी निकाल रहे हैं, जो बोरिंग से या फिर कूपनलिकाओं से जो पानी निकाला जाता है, वो कई साल पहले वहाँ तक पहुँचा है। मतलब आज जो सौ फीट से भी ज़्यादा हम लोग पानी निकाल रहे हैं, पाँच सौ, छह सौ फीट तक हम लोग पहुँच गए हैं। वहाँ पे पानी पहुँचने के लिए जो सौ साल पहले या फिर कई साल पहले जो ज़मीन के ऊपर बारिश हुई, वो परकोलेट होते होते वहाँ तक पहुँचा है और हम लोग आज बस बटन शुरू करते ही वो पानी को बाहर निकालते और यूज़ करते। तो it is thankful to our grandparents कि उन, उन्होंने वो नहीं निकाला, इसके लिए हमारे लिए बचा है। तो हमारी भी ये ज़िम्मेदारी है कि हम भी हमारे जो भी आने वाली पीढ़ियाँ है उनको भी वो पानी दे सके। तो ये कैसे हो सकता है? तो rain water harvesting, it is the best solution for that. तो इसमें क्या करना है, हम लोग अगर घर में या फिर ऑफिसेस में जहाँ पे भी आ, हमारे टेरेस के ऊपर जो पानी जमा होता है वो एक टैंक में कलेक्ट करके अगर एक फ़िल्टर, सैंड फ़िल्टर, एक सिंपल सा अगर फ़िल्टर भी उसको करते हैं और वो अगर उसमें छोड़ते हैं बोरवेल्स में, तो फिर जहाँ से हम लोग पानी निकाल रहे हैं, जो पानी पहुँचने के लिए सौ सौ साल चले गए, वहाँ वहाँ तक पानी, वो लेवल तक पानी हम कुछ ही सेकंड्स या फिर कुछ मिनट्स में वहाँ तक पहुँचा सकते हैं। और जो एटलीस्ट हमें रिक्वायर्ड है वो पानी तो भी हम वहाँ तक जितना हमने निकाला है वो पानी हम पहुँचा सकते हैं। तो it is necessary for everyone that we should contribute in this rain water harvesting programme.
उसी के साथ अभी एग्रीकल्चर में water conservation का क्या रोल है? तो इसमें दो प्रकार है, एक माइक्रो कैचमेंट वाटर हार्वेस्टिंग और एक मैक्रो कैचमेंट वाटर हार्वेस्टिंग मतलब एक छोटी तरह का और एक बड़े लेवल का जो वाटर हार्वेस्टिंग होता है। छोटे इसका हमने एक एग्जांपल देखा रेन वाटर हार्वेस्टिंग मतलब रूफ टॉप पे जो पानी आता है उसको कलेक्ट करना और वो अपने इसमें छोड़ देना बोरिंग में वगैरह। मगर जो बड़े एरिया होते हैं वहाँ पे पानी जो होता है, जैसे कि आजू बाजू अगर पहाड़ है और एक ऐसा खाई जैसा एरिया अगर कहीं पे डेवलप होता है तो वहाँ पे पानी कलेक्ट करना, उसको ब्लॉक करना और वो पानी परकोलेट होने देना। ऐसा सब सरफेस स्टोरेज है, फूड वाटर डाइवर्जन है, ये कुछ टेक्निकल पॉइंट्स है। आ, मतलब जो भी करना चाहता है उसमें एक एक का डीपली स्टडी करके वो हम लोग इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और इसके रिजल्ट्स भी अच्छे हैं और काफी लार्ज स्केल तक इसके रिजल्ट्स आते हैं। उसी के साथ एक टेरेस फ़ार्मिंग करके कंटूर फ़ार्मिंग, ये मोस्टली पहाड़ी एरिया में होता है। मेन रीजन ये होता है कि पहाड़ी एरिया में खेती इजीली नहीं हो सकती, तो इसमें अगर हम लोग खेती को मतलब जो ढलान है उसको अगर टेरेस की तरह हम लोग बनाते हैं तो पानी जो है वो रुक रुक के नीचे आता है। जो ऊपर पानी, बारिश का पानी आता है वो अगर रुक रुक के नीचे आएगा तो वो परकोलेट होगा और वो हमारी जो फसल है उसको काफी अच्छे तरीके से नरिश करेगा, उसको अच्छे तरीके से डेवलप करेगा। तो ये भी एक अच्छा आ, आ, एक जरिया है जिसके तहत हम ऐसी जगहों पे भी खेती कर सकते हैं। इसका अगर एग्जाम्पल देखना होगा तो आसाम की जो अपना टी फ़ार्मिंग है वगैरह, ऐसी ऐसी बहुत सारी जगह पे होते रहता है। इसको अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से पहचान पहचाना जाता है। जैसे कि अभी सभी भारत के अलग अलग जगह से आए हुए हैं तो एक जनरल नाम है कंटूर फ़ार्मिंग या फिर टेरेस फ़ार्मिंग। उसके बाद एडवांस इरिगेशन टेक्निक्स को डेवलप करना। इसके तहत क्या होता है कि अगर पानी देने की दो पद्धतियाँ होती है, एक तो डायरेक्ट पानी को ओपन छोड़ देना फ़सल के अंदर और उससे फ़सल को ग्रो करना, मगर इससे पानी की बर्बादी बहुत ज्यादा होती है। इसके लिए कुछ एडवांस टेक्निक्स होती है जैसे कि ड्रिप इरिगेशन है। अगर इससे हम लोग पानी देते हैं तो फिर कम पानी में ज्यादा से ज्यादा एरिया में हम लोग फ़ार्मिंग कर सकते हैं, जिससे जमीन का भी नुकसान नहीं होता है और प्लांट्स को भी जितना रिक्वायर्ड है उतना ही पानी उतने ही समय में मिलता है। तो ये टेक्निक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद बस इरिगेशन का ये सभी पाइपलाइन बिछा दिया और छोड़ दिया ऐसा नहीं होता है कभी भी। तो इसमें अगर थ्री स्टेप अगर ऑडिट हम लोग इसका करते हैं, मतलब क्या, पहली बात तो पानी का जो भी इरिगेशन ऑडिट है, जो नलिया हमने बिछाई है वो कहाँ पे ब्लॉक है क्या, उसको एक चेक करना। दूसरी बात, जो सॉइल के ऊपर वो ड्रॉप्स गिर रहे हैं वहाँ पे प्रॉपर पेनिट्रेशन पानी का हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और तीसरी बात, पानी की अवेलेबिलिटी क्या है, मतलब बारिश वगैरह के जो सीजन होता है उसमें अलग पानी की रिक्वायरमेंट रहती है और जो समर वगैरह रहता है उसमें अलग पानी की रिक्वायरमेंट रहती है। तो इस हिसाब से अगर हम लोग अपना इरिगेशन का जो भी शेड्यूल है वो अगर बनाते हैं तो हम लोग काफी हद तक पानी बचा सकते हैं। और इसका हमारे मतलब जो प्राचीन प्रथा है पानी देने की, ये स्लाइड बस उसी से लिया गया है। ऋग्वेद में भी इसका उल्लेख मिलता है कि पानी देने की सही पद्धति क्या है, टाइमिंग क्या है पानी देने का। तो शाम के समय मतलब सूर्योदय सूर्यास्त के बाद में अगर पानी दिया जाए तो फिर पानी का जो इवेपोरेशन है वो रेट कम रहता है, तो ज्यादा देर तक पानी जो अपना प्लांट है उसके जड़ों तक पहुँचने को मिलता है पानी को, और उसका फायदा भी ज्यादा होता है। उसी के साथ अमाउंट ऑफ वाटर, तो ये डिपेंड करता है सॉइल के ऊपर। जैसे हम लोग जानते हैं कि भारत में लगभग आठ प्रकार की मृदाएँ यानी कि सॉइल अलग अलग प्रकार की मिलती है। रेगुर है, ब्लैक कॉटन सॉइल है या पीली मिट्टी है, अलग अलग हर जगह पे है। उस हिसाब से पानी की रिक्वायरमेंट भी अलग होती है। तो एक बस थ्योरेटिकल पढ़ लिया और हर जगह पे उतना ही पानी दिया तो ये भी नहीं चलेगा। Amount of water is different for every type of soil. उसके बाद फ्रीक्वेंसी ऑफ इरिगेशन, मतलब इसमें तीनों फैक्टर काउंट होते हैं। एक तो टाइप ऑफ सॉइल, उसके बाद क्रॉप, हमारा क्रॉप की रिक्वायरमेंट क्या है, और क्लाइमेट। तो हर क्रॉप के लिए फ्रीक्वेंसी भी अलग अलग होती है और हर सॉइल के लिए भी फ्रीक्वेंसी अलग होती है। तो इसका एक स्टडी करके अगर इरिगेशन किया जाए तो कम पानी में हम लोग ज्यादा जो है उत्पादन खेतों से ले सकते हैं। और एक बात है रैशनल ग्रेजिंग, मतलब जो हम लोग कई बार देखते हैं कि हमारे गाँव में चरवाहे चराने के लिए जाते हैं, मगर इसकी जो पुरातन पद्धति है, मतलब हम लोगों ने कई बार देखा है कि हमारे महाभारत पर्व में जब श्री कृष्ण जी वृंदावन को शिफ्ट होते हैं, मतलब वृंदावन जब शिफ्ट होते हैं तो उसका मेन रीजन क्या था कि वहां पे जो चरने के लिए जो लैंड अवेलेबल है वहां पे चारे की कमी हो गई, तो फिर दूसरी जगह शिफ्ट होना। तो निसर्ग अपने आप को डेवलप करता है कि वहां पे जो प्लांटेशन है, जो फॉरेस्ट कवर है, वो अपने आप ही वो खुद को रिकवर कर लेता है। मगर एक ही जगह पे अगर कंटिन्यूअसली ग्रेजिंग होता रहा या फिर हम लोग जानवरों को चराने के लिए लेते लेके जाए तो फिर वहां पे कभी भी पेड़ का कवर जो है वो भी नहीं बढ़ सकता है और ना तो चारा उग सकता है। तो इसके लिए कुछ समय के लिए एक एक एरिया को खुला छोड़ देना, ये भी एक रैशनल ग्रेजिंग का एक पार्ट है, इसके तहत भी। और अगर फॉरेस्ट कवर बढ़ता है तो वहां पे जो पानी है वो जमीन के ऊपर से सीधा ना बहते हुए जमीन के अंदर जाएगा। एक स्टडी ये बताती है कि पीपल का पेड़ बस एक जो परिपक्व पीपल का पेड़ है उसको एक बारिश के सीजन में वो 50 फीट नीचे तक पानी, 50 मिलियन लीटर पानी वो 50 फीट नीचे, नीचे तक लेके जा सकता है, जिसके तहत 24 एकड़ जमीन को इरिगेट किया जा सकता है। तो ऐसा बस एक पेड़ का है। तो हम रैशनल ग्रेजिंग का इंपॉर्टेंस इससे समझ सकते हैं। उसके बाद organic farming. अभी organic farming और पानी का क्या संबंध है? तो सिंपल सी बात है कि जब से हम लोगों ने केमिकल फर्टिलाइजर्स या फिर केमिकल्स का यूज करना जमीनों के ऊपर स्टार्ट किया है, उसके आ, उसके बाद में हमारी जमीन की जो ऊपरी सतह है वो हार्ड होना शुरू हो गया। उससे वाटर का परकोलेशन का जो प्रमाण था पहले की तुलना में वो कम हो गया। मगर organic farming में क्या होता है कि हम लोग नेचुरल जीव जंतुओं को भी बढ़ावा देते हैं हमारे एग्रीकल्चर के साथ में, जैसे कि तो इसकी वजह से ये होता है कि जो पानी आता है वो पानी ज्यादा से ज्यादा परकोलेट होके नीचे जाता है। तो mcl का एक कॉन्सेप्ट organic farming हम लोग जो करने वाले हैं उसके तहत भी water conservation हो सकता है। अभी ये हमने तो देख लिया कि क्या करना है, रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, वो लोग करेंगे भी। इसके बेनिफिट्स क्या है? तो water conservation के बेनिफिट्स, सबसे पहली बात कि सबके लिए पानी अवेलेबल होगा, पीने के लिए फ्रेश वाटर अवेलेबल होगा। हम लोगों ने कभी 15 से 20 साल पहले ये बात सोची भी नहीं होगी कि हमें पानी खरीद के पीना पड़ेगा। आज जिस बॉटल को हम लोग 10, 15 रुपए, 20 रुपए में खरीदते हैं, वो 15 से 20 साल पहले कोई भी इजीली देता था और फ्री रहता था। पानी के लिए पैसा, ये भारत में तो भी ये कॉन्सेप्ट नहीं होना चाहिए था, मगर हमारी गलतियों की वजह से हमको वो भी अपनाना पड़ रहा है। उसी के साथ जैसे कि बोला एक यूनिसेफ का मैंने जो बोला two two hundred million hours waste होते हैं पानी के लिए कलेक्ट करने के लिए, तो ऐसा टाइम अगर बचेगा तो ये वर्किंग कैपिटल जो है, ये जो वर्किंग मैन पावर है, उनका ये समय जो है वो हम लोग अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। उसके साथ बहुत सारा अभी जो एनर्जी है वो हमारा वेस्ट होता है बस पानी को साफ करने के लिए। कई सारी मशीनरीज चलती रहती है, अगर पानी हम लोग ही साफ रखेंगे तो ये मशीनरीज भी कम चलानी पड़ेगी और एनर्जी का भी सेविंग होते रहेगा। उसके साथ हम लोग अगर पानी का रेन वाटर हार्वेस्टिंग जैसे प्रोग्राम्स करते हैं तो फिर वाटर टेबल लेवल जो है उसको भी वो भी ऊपर आते हुए जाएगी। और उसी के साथ लैंड अंडर जो इरिगेशन है, मतलब जो इरिगेशन के अंडर जो लैंड है उसका कवर भी बढ़ेगा। और इसका क्या इंपॉर्टेंस है हम लोग आगे जाके वो भी देखने वाले हैं। जस्ट एक आ, मतलब एक जादू किस तरह से हो सकती है इससे, ये भी हम आगे देखेंगे। उसी के साथ रिवर्स जो है, हमारी जो नदियाँ है, वो खुद से जो है अपने आप को साफ़ करने की उनकी जो टेंडेंसी है, उसको डेवलप कर पाएँगे। हम लोग जानते होंगे कि भारत का जो राष्ट्रीय जल प्राणी है, उसको मतलब गैंजेटिक डॉल्फिन कहते हैं, वो बस साफ़ पानी में मिलता है। मगर जिस तरह से हम लोग पोल्यूट कर रहे हैं, उसकी संख्या भी कम होते हुए जा रही है। तो हमारे अगर राष्ट्रीय जल प्राणी को भी हम संभाल नहीं सकते तो फिर आगे चल के क्या हो सकता है? इसके बाद अभी benefit for MPO and MVP अभी तक अगर हम लोगों ने इसके बारे में अगर कुछ भी नहीं सोचा होगा या फिर ये अगर हम लोगों को पानी के बारे में अगर कुछ भी महत्व नहीं होगा तो भी ये स्लाइड से अभी हमारा नज़रिया बदल सकता है अगर हम लोग इसको अगर डिटेल से पढ़े तो। सबसे पहली बात कि water conservation से क्या होने वाला है मतलब हम लोग क्या करने वाले हैं तो हमारा जो एग्रीकल्चरल लैंड है, हमारे जो विलेजेस है, उसके अंदर जो भी एग्रीकल्चरल लैंड है, उसको बढ़ाने वाले हैं। अगर ये बढ़ाते हैं तो इससे क्या होता है? तो ये इरिगेटेड लैंड बढ़ाने से अगर हमारा जो नेपियर ग्रास का अगर एग्जांपल हम लोग देखते हैं तो नेपियर ग्रास की जो कटिंग्स है, कटिंग सीज़न है, वो दो से तीन टाइम्स बढ़ सकती है, दो से चार टाइम्स बढ़ सकती है। मतलब अगर नॉन एग्रीकल्चरल लैंड में हम लोग बस नेपियर ग्रास का कटिंग बस एक से दो बार ले सकते हैं, जब बारिश होती है तब एक बार, और बारिश बस रुकने के थोड़ी दिनों बाद, मतलब दो ही सीज़न में हम लोग कटिंग कर सकते हैं। मगर इरिगेटेड लैंड अगर बढ़ जाता है तो इरिगेटेड लैंड पे हम लोग कम से कम चार बार से ज़्यादा उसका कटिंग कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है कि एक एकड़ में एक लाख रुपए का इनकम हमारा हर साल बढ़ सकता है। अगर एक विलेज में एक एकड़ में अगर एक लाख रुपए का इनकम बढ़ता है और अगर हम लोग इरिगेटेड लैंड, अगर इरिगेटेड लैंड हमारे एक आ, मतलब जो विलेज है वहाँ पे बस 200 एकड़ से बढ़ाते हैं, बस 200 एकड़ से अगर इरिगेटेड लैंड बढ़ता है तो वो विलेज का इनकम जो है वो टू करोड़ रुपीस से बढ़ जाता है। Just imagine two crore rupees एक जो हमारा जो भी खेड़ा है, जो भी विलेज है, उसका इनकम बढ़ेगा। अभी अगर विलेज का इनकम दो करोड़ से बढ़ेगा तो एमवीपी का इनकम टेन परसेंट भी बढ़े पकड़ेंगे तो ट्वेंटी परसेंट, ये सब मिनिमम पकड़ा हुआ है और बस नेपियर ग्रास के बारे में पकड़ा है। मगर mcl तो काम कर रहा है बहुत सारे अलग प्रोडक्ट्स के ऊपर भी, जैसे कि organic farming वगैरह है, जिसको भी इस इरिगेटेड लैंड से फ़ायदा होने वाला है। तो इट्स जस्ट अ मिरेकल. और ये बस नेपियर ग्रास के बारे में, तो अदर प्रोडक्ट्स का अगर कैलकुलेशन बताऊँगा तो और ये बहुत बड़ा बढ़ जाएगा। तो इसके लिए वाटर हार्वेस्टिंग या फिर water conservation ये क्यों ज़रूरी है, इसका रिलेवेंस क्या है mcl के साथ, एमपीओ के साथ, एमवीपी के साथ, और ये क्यों करना चाहिए, इसके लिए ये बस एक एग्जांपल दिया। आप सभी लोग बाकी जानकार है, कोई ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। आप सभी लोगों ने ये देखा और आशा करता हूँ कि।